हाँ जी, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अपनी अपनी लाइफ में मौज काट रहे होंगे। सो आज के इस वीडियो में हम लोग बनाएंगे एक सिंपल सी javascript की एप्लीकेशन। तो सबसे पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली आज हम लोग बनाने क्या वाले हैं। आपको मैं ब्राउज़र पे लेके चलता हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आज हम लोग बनाने वाले हैं डे डिफरेंस ऐप। अब यार आप अपने हिसाब से इसका नाम चूज़ कर लेना अपने हिसाब से। मेरे माइंड में कोई अच्छा सा यहाँ पे नाम आ नहीं रहा था तो मैंने यहाँ पे डे डिफरेंस ऐप ही रख दिया, ठीक है। अब थोड़ा जूम करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है, ये एप्लीकेशन हमको डेज़ का डिफरेंस काउंट करके बताती है। जैसे कि यहाँ पे मुझे बोल रहा है सबसे पहले एक आप स्टार्टिंग डेट को चूज करो, मतलब आप की सबसे पहली डेट क्या है। जैसे मैं मान लो कि यहाँ पे सात जनवरी यहाँ पे चूज़ करता हूँ। सात जनवरी से लेके मुझे मान लो कि जून और मुझे यहाँ पे फिफ्टीन जून तक का डिफरेंस चाहिए, डेज़ के अंदर चाहिए, ठीक है। जैसे मैं क्लिक मी वाले बटन पे क्लिक करता हूँ, आप लोग नीचे देख सकते हो 159 डेज़ का यहाँ पे कंप्लीट डिफरेंस आ चुका है। इतने डेज़ का इसके बीच में आपने जो भी दोनों डेट को चूज करा है उसके बीच में क्या है, इतने डेज़ का डिफरेंस है, ठीक है, क्लियर। अब यार ऐसा नहीं है कि आप कर सकते हो, आप लोग कितना भी कर सकते हो इसके अंदर। जैसे मान लो 2025 से लेके मुझे यहाँ पे अक्टूबर तक चाहिए और मैं सिक्सटीन तक करता हूँ, क्लिक में पे क्लिक करता हूँ तो इसने कंप्लीट डिफरेंस बता दिया। तो ऐसी एप्लीकेशन है, ये छोटी एप्लीकेशन है, बिल्कुल शॉर्ट सा यहाँ लॉजिक लगाएंगे हम लोग और हमारा काम बन जाएगा। लेकिन मेरा मानना ये है कि आपको ऐसी छोटी-छोटी एप्लीकेशन बनानी चाहिए, ठीक है। इससे आपका जो लॉजिक होता है ना वो यार डेफिनेटली ग्रो ही होता है। आपको ऐसी छोटी-छोटी प्रोजेक्ट्स बनानी चाहिए और इससे आपका माइंड टेस्ट होता है, मतलब आपको लॉजिक कितना आता है। काफ़ी लोग फ्रंट एंड करते हैं, काफ़ी बैक एंड करते हैं, वो सब तो चलता रहता है, लेकिन कभी-कभी ऐसी छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स का भी नीड होती है। डेफिनेटली इसके बारे में बात करते हैं अभी। तो सबसे पहले मैं इसको यहाँ पे क्लोज़ करता हूँ और मैं यहाँ पे सी ड्राइव पे चलता हूँ अपनी, और यहाँ पे एक नया हम बोल बना देते हैं फोल्डर। तो यहाँ पे आगे सिंपल मैं न्यू पे जाऊँगा और यहाँ पे फोल्डर पे क्लिक करूँगा। मैं यहाँ पे लिखूँगा सिंपल डेज और डिफरेंस, ओके, और ऐप, भाई साहब बहुत बढ़िया। और इस पर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, वी एस कोड अपना ओपन कर लेंगे। अभी यहाँ पे करेंगे क्या, सबसे पहले एक फाइल बनाऊंगा मैं index dot H T M L, और यार इसका जो Source Code है वो तो आपको फ्री के अंदर मिल ही जाएगा। Source Code की टेंशन आपको नहीं लेनी है, ठीक है, वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर। शिफ्ट प्रेस वन टाइप करूँगा, बेसिक सा जो बॉयलर प्लेट होता है एच टी एम एल का वो हमको मिल जाएगा। और ये एक अच्छी बात है वी एस कोड की। आजकल तो सारे ही एडिटर हमको प्रोवाइड कर देते हैं, लेकिन इसकी बात कुछ अलग ही है। ओके, मैं डे और डिफरेंस स्पेलिंग गलत हो चुकी है, ऐप, ऑलराइट, ठीक है। अब यहाँ पे मैं सबसे पहले करूँगा क्या, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक बनाऊँगा बॉक्स, ठीक है। और इस बॉक्स में क्या होगा, इस बॉक्स के अंदर सबसे पहले एक एच वन होगा, जहाँ पे मैं लिख दूँगा डे डिफरेंस और ऐप, और इनफैक्ट मैं डी यहाँ पे कैपिटल लिखूँगा, इसका डी कैपिटल लिखेंगे हम लोग सी एस एस से इसको आराम से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, बट लिख लेते हैं इसे। और यहाँ पे मैं सबसे पहले एक form dash input and D बना दूंगा। फॉर्म इनपुट डी क्या बनाऊंगा मैं यार, डेट इनपुट डी बनाऊंगा, ठीक है। ओके, डेट इनपुट डी बना देंगे, जहाँ पे मैं सबसे पहले एक डी बना लूँगा और यहाँ पे एक लेबल बना लूँगा, और लेबल के अंदर मैं लिख दूंगा मान लो फर्स्ट डेट। तो फर्स्ट डेट के लिए मतलब अगर आप पहली डेट चूज़ करते हो तो फर्स्ट डेट, और यहाँ पे मैं डाल दूंगा simple choose your choose starting date डाल देते हैं, चूज स्टार्टिंग डेट, ठीक है। और यहाँ पे हम सिंपल सा एक इनपुट बना लेंगे जिसका टाइप क्या होगा, डेट होगा, ठीक है। और आप लोग यहाँ पे लिखोगे एफ डेट, आप लोग यहाँ पे लिखोगे सिंपल एफ डेट, ठीक है। एफ डेट कौन सी, ये जो फोर के अंदर जो आप लोगों ने लिख लिया सेम आपको ये लिखना है। अब आपको इसको सिंपल डुप्लीकेट कॉपी करना है, इसको आप लोग एल डेट कर सकते हो, इसको आप लोग सिंपल एल डेट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे स्टार्टिंग की जगह आप लोग लिख सकते हो सिंपल एंडिंग, और एक आप लोग बटन बना लो, बटन आप लोग सिंपल इसके बाहर बना लो, जिसका नाम आप लोग डाल दो simple click me, okay click और क्लिक मी, ठीक है। और यहाँ पर सिंपल आके मैं एक पैराग्राफ बना दूंगा, जिसमें हम क्या करेंगे, रिजल्ट हमारा आएगा कि भाई कितना है। सम टेक्स्ट मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कुछ इस तरीके से एक बार डेमो के लिए। इसको मुझे रन करना है। रन करने के लिए मैं क्या करूँगा, गो लाइव का आपको बटन यहाँ पे दिखाई देगा, इस पे मैं क्लिक करके आराम से रन कर सकता हूँ। अगर आपने तरोताज़ा अभी अभी वी एस कोड को इंस्टॉल करा है तो मैं भी आपको ये चीज़ नहीं दिखाई दे। आप लोग यहाँ पे सिंपल आओ एक्सटेंशन पे और इसको डाउनलोड कर लो, इंस्टॉल कर लो। आप लोग लाइव सर्वर लिख के इसको इंस्टॉल कर लो, इंस्टॉल हो जाएगा और आप लोग को फिर ये दिखाई देगा। नहीं दिखाई देता है तो आप राइट क्लिक करो, आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे ओपन विद लाइव सर्वर, इस पर क्लिक कर सकते हो, ठीक है भाई साहब, बहुत बढ़िया। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपना ब्राउज़र ओपन हो चुका है, जिसके अंदर अभी के लिए कुछ ये इस तरीके से दिखाई दे रहा है। टेंशन मतलब इसको अभी बनाएंगे, सी एस एस में डालेंगे हम लोग। तो अब देखो सी एस एस की बारी, तो सी एस एस पे हम लोग सिंपल स्टाइल इसके अंदर ही लिख देते हैं। काफ़ी लोग अलग-अलग फाइल बनाते हैं, लेकिन जब कोई बड़ा कोड होता है तब बनानी चाहिए। यहाँ पे ज़्यादा कोड होगा नहीं, आराम से चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो हम लोग इसी के अंदर स्टाइल के अंदर ही यूज़ कर सकते हैं सी एस एस, ठीक है। और अब मैं क्या करूँगा, बेसिक सी एस एस इस तरीके से लिखूँगा। अब ये जैसे मैंने सी एस एस लिखा, ये कैसे आया, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे जाना है, कॉन्फ़िगर यूज़र स्निपेट्स पे जाओ और ये जो सी एस एस है इस पर आप लोग जा सकते हो, सर्च कर सकते हो सी एस एस। ये आपको फाइल ओपन करनी है, यहाँ पे जो भी मैंने लिख रखा है उसको आपको सिंपल कॉपी कर लेना है, यहाँ पे इस तरीके से आपको डाल देना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेना है इसका, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे चलते हैं बॉडी, और कुछ विड्थ हम लोग इसकी सेट करते हैं हंड्रेड परसेंट और height hundred view port height set करते हैं। और बैकग्राउंड का कलर हम लोग मान लो कि मैं एक ये वाला बैकग्राउंड का कलर यहाँ पे सेट करता हूँ, सेव करूँगा तो आप लोग यहाँ पे देखोगे कुछ ये इस तरीके से आ रहा है। मैं इन चीज़ों को हटाऊंगा फालतू में, तो ये देखो इस तरीके से मैंने कलर ले लिया। अब ज़रूरी नहीं है कि यार ये जो मैंने पहले कलर आपको डेमो में दिखाया था वो ही हो, मेन चीज़ यहाँ पे लॉजिक की है, कोई यहाँ पे ये डिज़ाइन का ट्यूटोरियल नहीं है। एक सिंपल सी हम लोग ऐप बिल्ड कर रहे हैं, आप इसको कस्टमाइज़ करोगे, आप इसमें और चीज़ें ऐड करोगे, ठीक है। तो एक सिंपल सी हम लोग ऐप बना रहे हैं, तो ये डिज़ाइन विज़ाइन आप लोग आराम से कर लेना। मैं अभी के लिए इसको थोड़ा सा स्टाइल करूँगा, उसके बाद में इसका javascript वाला पार्ट देखेंगे। सबसे पहले एक बॉक्स मैंने बनाया है और इस बॉक्स को कुछ थोड़ा स्टाइल प्रोवाइड करते हैं, लिखते हैं बॉक्स, और विड्थ मैं यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सेट कर देता हूँ। ओके, हंड्रेड परसेंट क्यों यार, मैं थर्टी परसेंट सेट करूँगा। और इसमें सिंपल मैं पैडिंग सेट कर देता हूँ थर्टी फाइव पिक्सल, और बैकग्राउंड का कलर मैं यहाँ पे सिंपल क्या पास कर देता हूँ, ट्रिपल एफ मतलब वाइट, और बॉर्डर रेडियस मैं यहाँ पे फोर पिक्सल सेट कर देता हूँ। और बॉक्स शेडिंग इम्पोर्टेंट, ये थोड़ा लुक अलग देती है, जिससे मैं zero spreading, zero horizontal, zero vertical spreading चाहिए नहीं। और टेन पिक्सल मुझे क्या इसका ब्लर चाहिए होगा, और यहाँ पे सिंपल मैं एक आ, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट डार्क कलर यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप लोग देखो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, लेकिन ये टॉप और आपको लेफ्ट जस्ट ऊपर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो मुझे क्या चाहिए होगा, मुझे यहाँ पे चाहिए होगा सेंटर में इसको लेके आना होगा। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं इसमें प्लेस आइटम सेंटर सेट करूँगा। तो प्लेस आइटम सेंटर सेट कर दो, डिस्प्ले आप लोग ग्रिड कर दो। इससे क्या होगा, दो प्रॉपर्टी से आपका काम बन जाएगा, सेंटर में चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। देखो कैसा लग रहा है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। अब थोड़ा स्टाइल कर लो, ज़्यादा स्टाइल हम लोग करेंगे नहीं। सबसे पहले तो जो भी मेरा बॉक्स है इसमें जो भी अपना एच वन है उस पर जाके मैं सिंपल सबसे पहले तो मार्जिन ऐड करूँगा fifteen pixel top to bottom left right zero. और एक काम और चाहूँगा, जितने भी मैं टेक्स्ट यूज़ कर रहा हूँ इनकी जो बाय डिफ़ॉल्ट फॉन्ट फैमिली होगी वो एक एरियल वाली होगी, ठीक है। और फॉन्ट वेट आप लोग यहाँ पे सिंपल लाइटर कर सकते हो, तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा, ठीक है। लाइटर लाइट क्यों कर दिया मैंने, यहाँ पे मुझे लाइटर करना था। ऑलराइट, बहुत ही बढ़िया। तो आप लोग देखो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, काफ़ी बढ़िया लग रहा है यार, काफ़ी कूल लग रहा है। अब करेंगे क्या, अब इनके बारी है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आके जो मेरा डेट इनपुट डिवाइस के अंदर, डिवाइस के अंदर इनपुट है, तो मैं लिखूँगा सिंपल सबसे पहले डेट और इनपुट डैश डीप पे जाओ, डीप पे जाओ और इनपुट पे जाओ। सबसे पहले आप लोग विड्थ सेट करो इसकी हंड्रेड परसेंट। अब जैसे आप लोग विड्थ हंड्रेड परसेंट सेट करते हो तो ये कुछ इस तरीके से ऑटोमेटिक चीज़ें सेट हो जाएंगी। यहाँ पे दोनों चीज़ें दोनों चीज़ें चिपक के आ रही हैं, मुझे इसको थोड़ा सा स्पेस देना पड़ेगा। इसके लिए मैं डेट इनपुट सेट कर सकता हूँ, जहाँ पे मैं डिव के अंदर मार्जिन यूज़ कर सकता हूँ। डायरेक्टली मैं ten and zero top to, ये देखो थोड़ा अब सही है। अब जो इनपुट है इसको थोड़ा स्टाइल कर लो। आ, सबसे पहले मैं हाइट इसकी करना चाहूँगा थर्टी फाइव पिक्सल, और मैं सिंपल ऐसा चाहूँगा कि जो पैडिंग होगा वो मैं यहाँ पे सिंपल ऐड करूँगा। इसमें आ, कितना ऐड करूँगा, एटलीस्ट फाइव पिक्सल, और बॉर्डर ऐड करूँगा मैं इसमें वन पिक्सल का सॉलिड, और ये वाला कलर इसमें, और इसी के साथ साथ हम लोग इसमें आउटलाइन नन पास कर देंगे, जिससे आपको थोड़ा सा इस तरीके से ठीक ठाक लुक मिलेगा। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं अभी के लिए सिंपल इसमें पॉइंट यूज़ कर सकता हूँ थोड़ा सा अच्छा दिखाने के लिए, और मैं डेफिनेटली बॉर्डर रेडियस भी यहाँ पे पास कर सकता हूँ फाइव पिक्सल का। लेट्स सी, हाँ यार ठीक लग रहा है, बढ़िया लग रहा है, ठीक है, सही है। ओके, अब क्या करना है, अब सिंपल सा बटन है, इसको थोड़ा स्टाइल करना है, तो बटन एक ही बटन है यहाँ पे, इसीलिए मैंने इसको कोई क्लास यहाँ पे नहीं दी है। तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल यहाँ पे लिखूँगा बटन। भाई साहब आपको चाहिए सबसे पहले तो पैडिंग, पैडिंग कितनी दोगे, ten and twenty pixel, ten ऊपर नीचे से, ट्वेंटी लेफ्ट राइट से, और ये देखो अब ठीक दिखाई दे रहा है। और हम लोग सिंपल इसमें फंड की फैमिली इंक्रीज कर देंगे वन पॉइंट वन रैम, और इसी के साथ साथ टेक्स्ट का ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज, और बॉर्डर नन करेंगे, आउटलाइन नन करेंगे, और बैकग्राउंड का कलर हम लोग क्या करेंगे, ग्रीन पास करेंगे, और कलर क्या पास करेंगे, ट्रिपल वाइट सेट करेंगे। इस बटन पे कोई भी होवर करेगा तो सबसे पहले ओपेसिटी पॉइंट सिक्स होगी, ठीक है। तो क्या होगा, ये कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा इसके अंदर, ठीक है। कुछ चीज़ें और हम लोग कर सकते हैं, ट्रांजेक्शन ड्यूरेशन एक स्मूथ इफेक्ट के लिए, तो यहाँ पे मैं टू एम एस मतलब two hundred milli second, not two M S यार, ठीक है। और यहाँ पे मैं बॉर्डर रेडियस अभी सेट कर दूंगा इसमें फोर पिक्सल, भाई साहब बहुत बढ़िया। तो ये देखो यार थोड़ा सा सही लग रहा है, और हम इसमें कर्सर पॉइंटर भी सेट कर सकते हैं। तो ये देखो बहुत ही बढ़िया यार, बहुत ही बढ़िया। आप चाहो तो इसमें मार्जिन ऐड कर सकते हो, करना भी चाहिए क्योंकि थोड़ा स्पेस हमको ठीक ठाक चाहिए। अब देखना आप लोग, हाँ अब सही लग रहा है। अब यहाँ पे अपना टेक्स्ट है, रिजल्ट है, तो रिजल्ट के लिए हमने सिंपल एक रिजल्ट क्लास दे रखी है, इसको डायरेक्टली हम लोग टारगेट कर लेते हैं।
तो डॉट रिजल्ट यहाँ पे सिंपल चलेंगे और यहाँ पर चलने के बाद में क्या करेंगे, लिखेंगे सबसे पहले तो फॉन्ट वेट इसका हो बोल्ड, ठीक है, और क्या हो, और टेक्स्ट का ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज नहीं करना है क्योंकि ऑटोमेटिक चीज़ें सेट होंगी इसमें। और राइट, और आप लोग इसमें फॉन्ट का साइज़ क्या कर सकते हो, एटलीस्ट 1.12 रैम कर लो, चलो तो क्या होगा, हाँ अब सही दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पे अपना रिजल्ट आएगा। लेकिन अभी हमारे पास कुछ नहीं है तो अभी हमको कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए मैं क्या करूँगा, इस सम टेक्स्ट को यहाँ से हटा दूँगा, ठीक है, ओके, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, कोई इसमें तो किसी कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, सिंपल है। अब JavaScript का पार्ट थोड़ा लिखते हैं, लॉजिक ऐड करते हैं, अलग फाइल बना सकते हो यहाँ पे, नहीं तो इसी के अंदर इंक्लूड कर सकते हो, कोई ज़्यादा कोड तो होगा नहीं, सिंपल सी एप्लीकेशन है। तो इसी के अंदर लिख लेते हैं स्क्रिप्ट और एल जी लिखते हैं, एल जी मतलब कंसोल डॉट लॉग यहाँ पे लिखते हैं। अगर आप लोग एल जी शॉर्ट में लिखते हो तो ऑटोमेटिक ये कंसोल डॉट लॉग को यहाँ पे बना के डाल देता है। जय श्री राम यहाँ पे टाइप करूँगा, राइट क्लिक करूँगा, इंस्पेक्ट पे जाऊँगा और यहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी डैमेज होंगी क्योंकि यहाँ पे देखो हमने मीडिया क्वेरी यूज़ नहीं करी है। अब मीडिया क्वेरी यार यूज़ करनी चाहिए, ऐसे बात बनती नहीं है। तो यहाँ पे मैं सिंपल मैक्स और डब्ल्यू आई डी टी एच और सेवन सिक्सटी एट पिक्सल यहाँ पर चल के जो मेरा बॉक्स है यहाँ पे चलूँगा, इसकी जो विड्थ है मैं कितनी चाहूँगा 80% के अकॉर्डिंग सेव करूँगा। हाँ अब बढ़िया लग रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे कंसोल पे चलेंगे तो देखो जय श्री राम अपने को प्रॉपरली यहाँ पे मिल चुका है यार, देख सकते हो आप लोग यहाँ पे, ठीक है भाई साहब, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं सिंपली यहाँ पे ये चाहता हूँ कि सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस बटन पे किसी ने क्लिक करा तो यहाँ पे जो भी यूज़र ने अपनी वैल्यूज टाइप करी है, मतलब यहाँ पे यूज़र ने अपनी वैल्यू यहाँ पे दी है इस इनपुट को, मतलब यहाँ पे 7 तारीख दे दी और फिर यहाँ पे इसने 27 तारीख दे दी, तो क्या होना चाहिए, इन दोनों की इनपुट की दो दोनों वैल्यू हैं इनपुट्स की, वो क्या कर लो, प्रॉपर गेट कर लो, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, देखो आईडी तो एफ डेट और एल डेट दे रखी है, इसको डायरेक्टली हम लोग रिक्वायर करेंगे। तो लिखूंगा simple F date equals to I D है, तो document dot get element by I D, तो document dot get element by I D और आप लोग यहाँ पे एफ डेट टाइप कर सकते हो, डुप्लीकेट कॉपी कर लो और यहाँ पे आप लोग कंट्रोल डी करके वी एस कोड काफ़ी अच्छी चीज़ है यार, शॉर्टकट में सब कुछ हो जाता है। एल डेट हम लोग यहाँ पे सेट कर लेंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। बटन को लेना है तो let button equals to document dot query selector और वो एक सिंपल सा बटन है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या करा, बटन को भी प्रॉपर रिक्वायर कर दिया। हमको रिजल्ट भी चाहिए होगा तो हम क्या करेंगे, लेट रिजल्ट All right, result equals to document dot query selector, और वो आपका क्या है, रिजल्ट है। डॉट लगाना पड़ा क्योंकि हमने यहाँ पे इसको एक क्लास दे रखी है इसलिए, ठीक है। तो इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, दिक्कत होगी भी क्या, करा भी क्या है अभी तक, ठीक है। अब देखना यहाँ पे सिंपल मैं चाहूँगा कि अगर मेरा बटन है उस पर एक इवेंट फायर कर दूँ, मैं मैं लिख दूँ क्लिक, अगर किसी ने कर दिया तो सबसे पहले क्या करोगे, सबसे पहले आप इस एफ डेट और एल डेट की वैल्यू को गेट करो। तो मैं यहाँ पे अगर कंसोल डॉट लॉग, अगर आपको मैं एफ डेट डॉट वैल्यू करके दिखाऊं तो देखिएगा क्या होता है। सिंपल यहाँ पे चलूँगा और डॉक्यूमेंट की स्पेलिंग गलत कर दी कहीं ना कहीं हमने, डॉक्यूमेंट की स्पेलिंग गलत है, अब सही है डॉक्यूमेंट की स्पेलिंग। और राइट, अब जैसे मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक डेट चूज़ करता हूँ, यहाँ पे क्लिक, ये देखो अपने को डेट मिल चुकी है, जो भी मैंने यहाँ पे डेट चूज़ करी वो मिल चुकी है। ऐसे ही मैं क्या कर सकता हूँ, ऐसे ही मैं सिंपल मेरे एल डेट की वैल्यू को ले सकता हूँ, तो एल और डेट डॉट वैल्यू गेट कर सकता हूँ, ठीक है। सेव कर दूंगा तो अपने को एल डेट की भी वैल्यू मिलेगी। अभी ट्वेंटी मैंने फर्स्ट डेट की करी और एंडिंग डेट है उसकी मान लो कि मैंने करी ये और ये लो, दोनों की मैंने <laughs> सेम ही करी है क्या, कोई दिक्कत नहीं है, बट अपने को मिल चुकी है, ठीक है भाई साहब, बहुत बढ़िया। तो मैं लिख दूंगा सिंपल लेट। आप लोग एक काम करके आप लोग ऐसा भी कर सकते हो, इसको एक वेरिएबल में रैप कर लो, नहीं तो आप लोग यहाँ पे डॉट वैल्यू भी टाइप कर सकते हो। चलो यार एक वैल्यू हम लोग लिख लेते हैं, यहाँ पे मान लेते हैं एफ वैल्यू, ठीक है, इक्वल्स टू और क्या ये जो भी है इसको कंट्रोल एक्स करो, यहाँ पे सिंपल पेस्ट कर दो। उसके बाद में क्या डुप्लीकेट कॉपी करो, यहाँ पे एफ वैल्यू की जगह आप लोग एल वैल्यू कर दो और यहाँ पे आप लोग एल डेट कर दो, इस कंसोल को हटा दो, कोई मतलब है नहीं, ठीक है, बहुत बढ़िया सिंपल। अब करना क्या है, अब कुछ खास नहीं करना। सबसे पहले तो देखो आपको लिखना है यहाँ पे लेट, एक वेरिएबल बना लेता हूँ डेट वन। डेट वन के लिए इक्वल्स टू डॉक्यूमेंट नहीं, डॉक्यूमेंट क्यों याद रहता है मुझे, न्यू डेट यहाँ पे यूज़ करना है और यहाँ पे न्यू डेट के अंदर मुझे एफ वैल्यू डालनी है और यहाँ पे मुझे एक मेथड को कॉल करना है गेट टाइम। गेट टाइम कहाँ पर गए, ये रहा गेट टाइम, ठीक है। और कंसोल डॉट लॉग में मैं अगर डेट वन को टाइप करूँगा तो मुझे एक नंबर मिलेगा और इस नंबर को देख के घबराना नहीं है। जैसे मान लो मैं आज की डेट चूज़ करी और देखो एक बड़ा सा नंबर मिल रहा है, इसको देख के घबराना नहीं है, क्या है टेंशन मतलब बताऊंगा। और यहाँ पे मैं सिंपल यहाँ पे डेट टू के लिए करूँगा और एफ वैल्यू की जगह मैं एल वैल्यू कर दूंगा। और अब मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पे इनका दोनों का क्लियर डिफरेंस निकाल लूँगा। मतलब क्या करना है, हमको डिफरेंस तो निकालना है, हमको डेज़ के अंदर डिफरेंस चाहिए। भाई साहब अगर यूज़र ने किसी ने यहाँ पे छः तारीख को चूज़ कर दिया और यहाँ पे यूज़र ने 18 तारीख को चूज़ कर लिया, ठीक है, तो इनके बीच में कितना डिफरेंस है वही तो चाहिए। तो अगर मैं इस डेट से, ये जो लास्ट वाली डेट है, इस डेट से मैं क्या करूँ, इस डेट से मैं अगर इस डेट को माइनस कर दूं तो कुछ तो मिलना चाहिए ना। तो वही करूँगा मैं, यहाँ पे मैं लिखूँगा लेट डिफरेंस इक्वल्स टू, ठीक है, और यहाँ पे मैं डेट टू के अंदर माइनस कर दूंगा सिंपल डेट वन, ठीक है, ओके। अब एक नंबर ही मिलेगा, अभी भी कुछ खास नहीं होगा, एक नंबर ही मिलेगा। लेकिन अब देखिएगा यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग आपको करके दिखाता हूँ। ये जो डिफरेंस है, ये जो मेरा डिफरेंस है, डिफरेंस भाई साहब ऑटोमेटिक नहीं आओगे क्या आप, तो कोई बात नहीं है, वो बताओ। डिफरेंस है D I double F E R E N C E, तो हमने यहाँ पे डबल एफ लगाना था, ठीक है। इसमें मैं डिवाइड करूँ क्या, सिंपल मैं डिवाइड करूँ, बस एक सिंपल सा कोड लिखना है, एक सिंपल सा फॉर्मूला लिखना है आपको। यहाँ पे लिखना है hundred multiply by sixty, again multiply by sixty, ठीक है, और again multiply by not sixty twenty four. आपको ये चीज़ लिखनी है, hundred multiply by sixty multiply by sixty multiply by twenty four, ठीक है। ये मैथ लगा लेना, सिंपल सा काम है। सेव करूँगा मैं इसको और यहाँ पे मैं चल के अब देखना, जैसे मान लो कि मैंने आज की डेट चूज़ करी और मैं यहाँ पे सिंपल चल के आठ तारीख को चूज़ करता हूँ, ठीक है, तो छः और आठ में कितना डिफरेंस है, मैं क्लिक में पे क्लिक करूँगा तो देखो दो ही है, और क्या है यार। जैसे मान लो कि पच्चीस को चूज़ करता हूँ तो जो डिफरेंस है वो प्रॉपर आप यहाँ आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे सिंपल आ, कोई डेट चूज़ करूँ, जैसे मैं जनवरी नहीं, मैं कोई दूसरे मंथ की डेट चूज़ करूँ, मैं ट्वेंटी सिक्स को चूज़ करूँ, क्लिक में पे क्लिक करूँ तो देखो दो सौ तिरानवे डेज़ का डिफरेंस अपने को मिल रहा है। तो ये सिंपल सा फॉर्मूला है, इसी का हम लोग यूज़ करने वाले हैं। इसको कम्प्लीटली कंट्रोल एक्स कर लो और ये जो भी अपन ने रिजल्ट यहाँ पे लिया है इस रिजल्ट को यहाँ पे लिखो। इसमें आप लोग इनर टेक्स्ट कर सकते हो, इनर एच टी एम एल कर सकते हो, it's totally up to you. आप लोग यहाँ पे जाओ, टेम्पलेट लेटर्स का यूज़ करो और आप क्या करोगे यहाँ पे सिंपल आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो डिफरेंस, डिफरेंस, ठीक है, और डिफरेंस और जो भी अपना हमने कॉपी करा है उसको सिंपल यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे हम लोग लिख देंगे डेज, डेज लिख देंगे, डेज, ठीक है, सेव करेंगे। ओके यार, काम शायद बन जाना चाहिए, कोई एरर तो नहीं आ सकती है इसमें, बट देखते हैं। अगर मैं यहाँ पे सात और यहाँ पे मैं तारीख चूज़ करता हूँ उन्नीस और यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ तो देखो डिफरेंस ट्वेंटी टू डेज है ना। सात और उन्नीस के अंदर कितना डिफरेंस है यार, ऑब्वियसली बारह दिन का डिफरेंस है। अगर मैं यहाँ पे कोई दूसरे मंथ की डेट यहाँ पे रखता हूँ तो ऑब्वियसली आएगा ही। अगर मैं मान लो ट्वेंटी एट करता हूँ किसकी, दिसंबर की, तो 28 दिसंबर और 7 जनवरी के बीच में कितना डिफरेंस है, इतना डिफरेंस है। <laughs> कैसा लग रहा है? तो ये थे गाइज हमारी सिंपल सी एप्लीकेशन। इसका Source Code यार टेंशन मतलब आपको प्रोवाइड करा दूंगा नीचे, ठीक है। टेंशन लेनी नहीं है, टेंशन वेंशन गई भाड़ में, टेंशन अपने को लेनी नहीं है और अपना काम यहाँ पे बन चुका है, ठीक है। तो यार मेरा मानना ये है कि आपको ऐसी छोटी छोटी एप्लीकेशन बनानी चाहिए, इससे आपका जो लॉजिक है वो डेफिनेटली इंक्रीज़ होता है यार, और इससे आपका कोई भी रिक्वायरमेंट आ सकता है। अगर आपको वेबसाइट में कुछ ऐसी फंक्शनलिटी डालनी पड़ गई तो आप कहीं से या तो कॉपी कर लो अपने कोड को कहीं से, है ना। लेकिन वो फॉर्मूला क्यों करें, जब हम चीज़ों को सीख रहे हैं, खुद से लॉजिक बना रहे हैं, तो खुद से ही कर लेंगे ना सब कुछ आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और हमारी मार्केट के अंदर प्रैक्टिस ज़्यादा ही रहेगी इसमें, ठीक है। सो यार गाइज अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video, bye bye.